Hello and a very, very warm welcome to all my dear lovely students. I hope you all are absolutely fit and fine. तो चलिए बच्चों, हमारे रिवीजन सीरीज की जर्नी को आगे बढ़ाया जाए। आज हम बिहाइव का एक लेसन करेंगे और मोमेंट्स का एक लेसन। बिहाइव का लेसन होगा IF I WERE YOU. जी हाँ, अगर मैं तुम होता। बहुत ही इंटरेस्टिंग सा लेसन है, बड़ा ही मजा आने वाला है आपको। और दूसरा मोमेंट्स का जो लेसन है वो है a house is not a home. बहुत ही इंटरेस्टिंग लेसन ये भी है। इसमें दुख, इमोशन, एक प्यार, एक ग्रेटिट्यूड, बहुत सारे फीलिंग्स हैं जिन्हें आप महसूस करोगे। बहुत सारे मोमेंट्स होंगे ऑथर की लाइफ के जिन्हें आप दिल से फील कर पाओगे। तो चलिए फिर बिना देर किए शुरू किया जाए। सबसे पहला लेसन है IF I WERE YOU, मतलब एक इंसान की जगह किसी दूसरे इंसान को रहना है। कौन है ये इंसान, एक ही जगह लेना ही क्यों चाहता है भला। So IF I WERE YOU में बेटा दो लोग हैं, दो लोग हैं, ठीक है, दो कैरेक्टर्स हैं। अब दिक्कत यह है कि पहला कैरेक्टर ना दिक्कत में है, काफी प्रॉब्लम में है, और वो ना भागना चाहता है, छुपना चाहता है। तो इसको लगता है कि मैं काम करता हूँ, छुपने के लिए मैं ना इसके घर चला जाता हूँ और मैं इसकी जगह ले लूंगा। कैसे लूंगा इसकी जगह? इसको मार के, इसको खत्म करके, इसको गोली मार देता हूँ और इसकी जगह ले लेता हूँ और अपनी जिंदगी आराम से बिताता हूँ। क्योंकि ये फंसा हुआ था, क्रिमिनल रिकॉर्ड था इसका, इसको पुलिस पकड़ने आने वाली थी। तो इसे लगा मैं अगर इसकी जगह ले लूंगा तो मेरी जिंदगी बच जाएगी और मैं अपने हिसाब से अपने सारे काम कर पाऊंगा। तो इसीलिए इस लेसन का नाम है IF I WERE YOU, अगर मैं तुम्हारी जगह होता। तो अभी ये प्लान बनाता है ये बंदा, एक घुसपैठिया बनकर ये जाके उसके घर घुस जाता है कि मैं इसको मार दूंगा और इसकी जगह ले लूंगा। अब बेटा किसी के घर घुसने के लिए उसके पीछे का ट्रैक रिकॉर्ड तो जानना जरूरी है कि ये कैसा बंदा है, उसके जैसा मैं दिखता हूँ कि नहीं, थोड़ा मैच भी तो होनी चाहिए चीजें। तो ये पहले बैकग्राउंड में वर्क करता है कि ये बंदा कैसा है, कौन से बंदे को मैं ढूंढूं, कौन सी जगह का वो होना चाहिए, कैसे मैं बच पाऊंगा। उस इंसान के ज़्यादा दोस्त नहीं होने चाहिए, कोई रोज़ आता है ढूंढने उसे, फिर पकड़ा जाऊंगा मैं, तो कम दोस्त होने चाहिए, कम बाहर उसे जाना चाहिए। तो ऐसा बंदा ढूंढने ये निकल पड़ता है। तो now the intruder, the intruder, ये जो क्रिमिनल रिकॉर्ड है इसका, ये पुलिस से बचने के लिए काम करना चाह रहा है, ठीक है। चोरी करके भागा ये, ज्वेलरी की चोरी करके भागा ये। अब वो पुलिस से बचने के लिए एक बंदे को, अपने शिकार को ढूंढ रहा है ताकि उसको मार के उसकी जगह ले ले। ओवरऑल अब समझ आया लेसन का नाम इतना इंटरेस्टिंग सा क्यों है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये कहानी किसकी है? एक इंट्रूडर की। इंट्रूडर को हिंदी में कहेंगे घुसपैठिया, ठीक है। घुसपैठिया मतलब जो घुस जाता है, एंटर कर जाता है। ही एंटर द हाउस. एक घुसपैठिया एक ऐसे इंसान के घर घुस जाता है जो प्ले राइट है, मतलब प्लेस करता है, जो आई मीन स्किट्स वगैरह में पार्टिसिपेट करता है वो बंदा, ठीक है। और उसका नाम है जेरार्ड, जेरार्ड नाम है इसका। अब उसे ये पता नहीं था कि ये बंदा कौन है क्या है, तो उसने ग्राउंड वर्क पे काम किया और उसे पता चला कि जो ओनर ऑफ द कॉटेज, ठीक है, he however did not know that the owner of the cottage, इसे जेरार्ड के घर पे घुसते वक्त ये पता नहीं था कि ये बंदा एक नाटक कंपनी में काम करता है या फिर नाटक करता है, ठीक है, स्किट करता है। He only knew him Gerard, उसे इसका नाम पता था और उसे ये पता था, ये कुछ बातें सुनी थी उसके बारे में कि ये बाहर कम जाता है, लोगों से कम मिलता है, ज़्यादातर फ़ोन कॉल्स पर ही बात करता है, तो इसे लगा इसकी फ़ोन की आवाज़ बातों में मैं मैनेज कर जाऊंगा। He knew that Gerard was something of a mystery man. इसे लग रहा था जेरार्ड कुछ मिस्ट्री मैन है, ज़्यादा लोगों से मिलता नहीं है। He lived in the wilds of Essex, जंगलों में अलग से दूर रहता था ये। Gerard gave his orders on phone and never met the tradesman. किसी से मिलता नहीं था ये, किसी से ज़्यादा मिलता जुलता नहीं था, बस फ़ोन पर बात करता था, ऑर्डर्स देता था। तो ये जो इंट्रूडर था, इसको जेरार्ड की लाइफ बिल्कुल ठीक लगी, ज़्यादा बातें फ़ोन पे, ज़्यादा किसी से मिलना जुलना नहीं, तो मैं इस पे घर में घुस सकता हूँ, ये इसका प्लान था। अब होगा क्या, इंट्रूडर ने जेरार्ड के घर में मार ली एंट्री। एंट्री मारकर, क्योंकि इंट्रूडर क्रिमिनल था तो उसके पास पूरा पूरा अपना बंदोबस्त था। वो ना समझो, इसने पता क्या गलत कर रखा था, इस इंट्रूडर ने चोरी तो की ही थी गोल्ड की, साथ ही साथ इसने एक पुलिस वाले को मार भी दिया था। He was now being chased by police. तो अब समझ आया ये क्यों छुपना चाह रहा है, चोरी के साथ साथ एक मर्डर भी कर रखा है इसने और पुलिस इसको ढूंढ रही थी, तो बचने के लिए सब कर रही। He thought that he resembled Gerard in body. उसे लगा मेरी और जेरार्ड की बॉडी काफी सिमिलर है, मैं काफी रिसेंबल करता हूँ उसको, तो ये बंदा ठीक रहेगा। और उसने डिसाइड किया कि हम जेरार्ड को किल कर दूंगा and then will live himself as Gerard. ये उसकी जगह लेना चाह रहा था। So he broke into the cottage of Gerard one day. एक दिन उसके घर में ये घुस ही गया। अब होगा क्या, जेरार्ड क्या कर रहा था, अपना काम कर रहा था, फोन पे बात कर रहा था, ठीक है, और वो बाहर जाने की प्लानिंग कर रहा था कुछ। He was then preparing to leave his house और वो कुछ सामान पैक कर रहा था। He was going to attend a rehearsal of his drama. Actual में जेरार्ड क्या करने जा रहा था, अपना ड्रामा का रिहर्सल करने। So he had prepared his bag, अपना बैग पैक कर रहा था और उस बैग में there were props for the rehearsal. अपने रिहर्सल के लिए कुछ प्रॉप्स है जो ये पैक कर रहा था, ठीक है। अब जेरार्ड ने एंट्री मारी, एंट्री मारी और उसको जेरार्ड के घर में इंट्रूडर ने एंट्री मारी और धमकी देने लगा। Intruder threatens to shoot Gerard, मार दूंगा। अब the intruder threatened Gerard with his revolver, अपने रिवॉल्वर से उसको धमकाया, डराया और कहा कि मेरे सवालों के चुपचाप जवाब दो, साफ साफ। ऑब्वियसली किसी की जगह लेने से पहले उसके बारे में आइडिया भी तो लगना चाहिए, क्या करते हैं, घर में कौन कौन है, क्या काम करते हैं, all those stuff. Then he told him that he intended to kill him and then live in his house as Gerard. उसने साफ साफ उसको सवाल कुछ पूछे, हाँ, और ये बोला कि मेरा ही नीयत मैं बता देता हूँ मैं क्या करना चाह रहा हूँ, तुझे मार के तेरी जगह मैं लेना चाहता हूँ और मैं पुलिस से बचना चाहता हूँ। ये उसने साफ साफ बता दिया। अब जैसे वो कहता है he resembled Gerard in body, और फोन पे उसकी आवाज़ सुन ली थी उसने, उसको लगा कि इसकी आवाज़ भी मैं नकल करके मैनेज कर लूंगा। Not many people came to see him, क्योंकि ज़्यादा लोग उसे मिलने भी नहीं आते थे तो वो टेंशन नहीं थी। The intruder thought he could live as Gerard the rest of his life. He learned to imitate Gerard's voice. तो उसकी आवाज़ की नकल उतारना वो सीख गया था। ज़्यादा कोई लोग आते जाते थे नहीं, फ़ोन पे बात कर रही थी, बाहर ज़्यादा निकलना नहीं था, तो ये अब आराम से जेरार्ड की लाइफ में सेट हो जाएगा। अब जेरार्ड ने फिर इंट्रूडर को अपनी तरफ से एक धमकी दी, उसको समझाया कि भाई तू मेरी जगह लेना चाहता है क्या, फंसेगा मेरी जगह लेगा तो, मेरे पीछे भी पुलिस लगी है और मेरे ऊपर सिर्फ पुलिस ही नहीं लगी मेरे पीछे, बल्कि मुझ पर ना एक बहुत बड़ा इल्जाम भी है। The intruder was about to shoot Gerard, जैसे वो गोली मारने लगा, then Gerard warned him to be careful and not to kill him. क्यों नहीं मारना? क्योंकि इंट्रूडर को उसने कहा that he was also a criminal and a murderer. वो कहता मेरे ऊपर भी मर्डर का इल्जाम है और मैं ना ऐसे छुपते छुपाते भाग नहीं रहा हूँ, बल्कि मुझ पर फांसी दी जाएगी मुझे। In case he kill Gerard, अगर वो जेरार्ड को मार देता है तो पक्का टंग जाएगा, सूली पर टंग जाएगा। They would hang him if not as himself then Gerard. वो कहता है तू ना अपने लाइफ जिएगा तो शायद बच जाए, पर मेरी लाइफ जिएगा तो पक्का ही मर जाएगा। तो मेरी जगह आएगा जीने तो पक्का मर जाएगा। और बेटा ये तो नाटक में तो काम करता ही था, तो बहुत बढ़िया तरीके से इसने ड्रामा रचा और उसको उल्लू बनाया। और सिर्फ इतना ही नहीं, ये नहीं कहा कि तू भी मरेगा, तू भी सूली पर टंगेगा, बल्कि और भी बातें बताई। इंट्रूडर का जो रिएक्शन था वो सोचने लगा अरे ये कैसे। This was an opportunity for Gerard. अब जेरार्ड के पास आइडिया आया कि इंट्रूडर को मैंने बातों में उलझा लिया है, मैंने उसको बातों में उलझा लिया, उसका डिसीजन गोली मारने का एक बार के लिए तो रुकी क्या है। सो उसने कहा चलो चलो जल्दी बाहर चलो, मुझे लगता है पुलिस आने वाली है, हमें कोई सेफ जगह पर जाना होगा, चलो भागो यहाँ से, निकलो यहाँ से, पुलिस आने वाली थी ऐसे। The police were likely to come there soon. कहा कि पुलिस आने वाली है, चलो निकलते हैं, चलो चलो भागते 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 ऐसे भागने लगते हैं। और वो एक दरवाजा खोलता है कि भाई चल यहाँ से भागें। जैसे दरवाजा खोला, उसने पैर रखा तो क्या किया, जेरार्ड ने इंट्रूडर को धक्का मार दिया और अलमारी में उसको बंद कर दिया। जी हाँ, उसको अलमारी में बंद कर दिया। He opened the door which was in fact the door of a cupboard. उसकी कमरे का अलमारी का दरवाजा खोला और उसे उसके अंदर घुसा दिया। इंट्रूडर को पता नहीं था ये क्या है क्या नहीं, उसे लगा दरवाजा खोल रहा है बाहर निकलने के लिए, वो अंदर चला जाता है और फिर वहां पर उसे लॉक कर देते हैं। अब जेरार्ड ने उसको पुश किया, the revolver fell as the intruder stepped into the cupboard. जैसे धक्के से उसे कबर्ड में धक्का मारा बंद करने के लिए तो रिवॉल्वर नीचे गिर गई। Gerard shut the door in a moment and picked up the revolver. उसने अपना दिमाग चलाया, दरवाजा बंद किया, रिवॉल्वर उठा लिया। Then he telephone to call the police. अब पुलिस को बुला लिया और इंट्रूडर को पुलिस के हवाले कर दिया। तो देखा भाई साहब, थोड़ा सा प्रेजेंस ऑफ माइंड हो, दिमाग आप चलाओ तो आप बहुत सारी प्रॉब्लम से बच सकते हो। क्योंकि ये नाटक कंपनी में काम करता था, इसने बहुत बढ़िया तरीके से अपनी स्किल्स को यूज किया, उसको अपनी बातों में उलझाया एंड हेंस इंट्रूडर को, जिसका इरादे नेक नहीं थे, जो इसके घर घुसाया था जेरार्ड के, उसको उसकी सही जगह यानी कि पुलिस वाले उसे ले गए जेल। तो hence IF I WERE YOU इस लेसन का नाम ऐसा क्यों पड़ा अब आपको समझ आ गया है, और बेसिक आइडिया इस लेसन में क्या हुआ क्या नहीं हुआ समझ आ चुका है। इंट्रूडर ने काफी कोशिश करने के बाद भी वो जेरार्ड की जगह ले नहीं सका। जेरार्ड ने अपना प्रेजेंस ऑफ माइंड यूज किया, अपना दिमाग यूज कर कर इंट्रूडर को फंसा दिया और पुलिस के हवाले कर दिया। So clear everybody, I hope this lesson is done now. अब हम आगे बढ़ेंगे अगले लेसन की ओर। House is not a home, बड़ा ही प्यारा सा लेसन। हमें अपने घर से बड़ा ही बहुत ही ज्यादा प्यार होता है। सोचो एक दिन अचानक से आपका घर आपसे छिन जाए तो आपको कैसा लगेगा, सोच के देखना जरा।
Home, घर, मकान और घर में फ़र्क होता है बेटा। मकान तो किसी का भी कोई भी होता है, घर हम उसे बनाते हैं, हमारी फैमिली वहाँ रहती है, हमारे लव्ड वंस वहाँ रहते हैं। House is not a home. तो सिर्फ एक मकान ही घर नहीं होता, मकान को घर बनाया जाता है उनसे, उसमें रहने वाले लोगों से। और यही बात इस लेसन में प्रूव होगी। एक बच्चा है जिसका अचानक रातों रात एक एकदम से घर खत्म, खत्म कैसे? आग लग जाती है। अब आग लग जाती है तो बड़ा ही सैड हो जाता है, उसका सारी चीज़ें सब कुछ चला गया, उसकी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें, पढ़ाई, स्कूल, हर चीज़ इफेक्ट हो जाएगी, वो रहेगा कहाँ? So he was so damn sad, और इतना सैड कि उसे लगा मुझे मर जाना चाहिए क्योंकि मेरा घर ही नहीं है, सब लोग मुझे नीचे नज़र से देखेंगे, बेचारा बेचारा समझेंगे, मेरी लाइफ ठीक नहीं है, ऐसा बड़ा सैड हो जाता है वो। बट फिर उसकी लाइफ में ऐसा क्या हुआ कि उसे फिर जीने की तमन्ना जागी, वो खुश हुआ एंड वापस एक बहुत हैप्पी लाइफ जीने लगा। चलिए देखते हैं, let's begin. The author missed his old school and friends. देखते हैं क्या होता है। ऑथर कहता है कि मेरा जो फर्स्ट ईयर स्कूल में था ना, वो ज़्यादा प्लेजेंट नहीं था, ज़्यादा अच्छा नहीं था, was not pleasant. He felt like a freshman. नई नई जगह जाते हो तो कैसा लगता है। His school was twice bigger than his old school. ये जो नया स्कूल है पुराने स्कूल से बहुत ज़्यादा बड़ा था, दो गुना ज़्यादा बड़ा था। His old friends had gone to a different high school, so he felt lonely. कई बार होता है जब हमारे दोस्त किसी और स्कूल चल जाए तो हमें ना इतना अच्छी चीज़ें होने के बावजूद भी अकेला और तन्हा लगता है। वैसा ही लग रहा था ऑथर को भी। He felt lonely. अपने ओल्ड टीचर्स को मिस कर रहा था, अपने ओल्ड दोस्तों को मिस कर रहा था, उनके पास मिलते रहने का उसका मन करता था। और they advise him to take part in school activities. अब आप देखो अपने पुराने दोस्तों से मिलते हो तो क्या बोलेंगे, एंजॉय कर, नए स्कूल में और मजे कर, नई नई एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट करना है, दोस्त बना, तो ऐसे इसको बोला जाता था। अब देखते हैं हुआ क्या। अचानक से एक दिन अपना वो नए स्कूल में लाइफ धीरे धीरे सेट कर ही रहा था कि एक संडे आफ्टरनून को, ऑन वन संडे आफ्टरनून उसके घर में आग लग गई। The house was on fire. जी हाँ, सही सुना आपने। ऑथर अपने घर पे बैठा था, होमवर्क कर रहा था, थोड़ी ठंड थी। Fire went on in the fireplace. जो फायर प्लेस होता है ना, जो हम जलाते हैं, जैसे हम लोग सर्दी होती है तो गर्म करने के लिए अपने आप को एक फायर प्लेस लगाते हैं, कैंप फायर की तरह। ओके, वहाँ फायर रखी हुई थी और उसके पास एक कैट था। तो इसके घर में ऑथर है, ऑथर की मदर है और एक कैट है। ठीक है, अपने घर में वो काफी ठंड का टाइम था तो बढ़िया सी आग लगा रखी थी। ठीक है, अब his mother stroke the fire. उसकी मदर आग को बढ़ाने की कोशिश कर रही थी। Suddenly he notice smoke from the ceiling. अचानक से देखा कि वो ज्यादा ही हो गई है और सीलिंग पर आग लग गई है। It increased. कभी कभी अनजाने में ना बहुत नुकसान हो जाता है, वैसा ही हुआ यहाँ पर। आग बढ़ने लगी, इतनी बढ़ने लगी, सीलिंग को टच होने लगे। अभी बचने के लिए बाहर निकले, देखिए इन द फ्रंट यार्ड। जब ये फ्रंट यार्ड में आए, fire had surrounded the place. तब तक पूरे एरिया में आग लग चुकी थी। अब ये क्या करेंगे, इट वाज स्प्रेडिंग, बहुत धीरे धीरे जल्दी जल्दी बढ़ती चली जा रही थी, स्प्रेड होती जा रही। His mother ran back into the house. उसकी मदर बाहर आई थी उसके बेटे के साथ, पर उसे लगा अरे ये तो ज्यादा ही आग फैल रही, मैं अपनी सारी जरूरी चीजें जाके ले आती हूँ। तो भागी वापस घर में। घर में भागकर the author ran to the neighbours to call the fire department. Fire department को बुलाने के लिए ऑथर पड़ोसियों के पास चला गया, मदर घर के अंदर सामान लेने चली गई, इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स लेने चली गई। अब author and mother caught in the fire. वो लोग ऑब्वियसली उनके घर में आग लगी थी, ये लोग बचने बचाने की कोशिश कर रहे थे। एक्चुअल में देखा जाए तो ऑथर गया था ना फायर डिपार्टमेंट को बुलाने, इनकी जान बची हुई थी, बट मदर हिम्मत करके अंदर चली जाती है घर के अंदर। Author's mother then ran out of the house with important document, सारे डॉक्यूमेंट्स वो ले आई थी, बट फिर दोबारा वो घर के अंदर गई। देखो क्यों, she ran back into the house again, she wanted to get the pictures and letters of her husband. अपने हस्बैंड से जुड़ी उसकी जो यादें थी, जो खत थे, जो लेटर्स थे, वो लेने चली गई। देखा मैंने हस्बैंड का मेंशन नहीं किया, हस्बैंड जिंदा नहीं था, इस वजह से उनकी रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं वो लेने चली गई। ही रैन आफ्टर हर, बच्चा अपनी मम्मी को बचाने के लिए, रोकने के लिए गया। तो जब वो रोकने गया तो फायर डिपार्टमेंट के एक बंदे ने बच्चे को पकड़ लिया, ऑथर को पकड़ लिया। देखो fireman caught him, the author told him that his mother was inside. उसने बोला मेरी मम्मी अंदर है, मम्मी अंदर है। तो फायर डिपार्टमेंट के लोग बोलते चिंता मत करो, हम बचा लेंगे। The fireman seated him wrapped in a blanket in the car. उसको कार में बिठा दिया है ब्लैंकेट उड़ा के, हम तेरी माँ को लेके आते हैं ऐसे बोल के। Soon another fireman brought author's mother. जल्द ही दूसरा फायरमैन ऑथर की मदर को भी बचा के ले आया। वो बस सब ठीक था, उसके मास्क लगा था, वो खास ज्यादा रही थी क्योंकि उसने स्मोक इनहेल कर लिया था, ठीक है। He put her in the truck with an oxygen mask over her mouth. She was otherwise all right. She had only inhaled a little more smoke. तो थैंकफुली कोई बहुत बड़ा हादसा नहीं हुआ, माँ बेटा दोनों सही सलामत थे, सुरक्षित थे। बस बात यह है कि पूरा घर जल गया, फायर डिपार्टमेंट के टाइम के आने की वजह से इन्हें बचा लिया गया। अब इसकी जो कैट थी ना, ऑथर की कैट, वो उसे मिली नहीं रही थी। Author's cat was seen nowhere. अब इस सब हड़बड़ी में उसने देखा कि उसकी कैट ही नहीं दिख रही, और पांच घंटों के बाद, after five hours the fire was finally put out. पांच घंटे लगे पूरे आग को बुझाने में। The house was completely burn down, पूरी तरीके से घर जल चुका था, पूरी तरीके से। So it struck the author that he had not seen his cat. तब उसे समझ आया, यार मेरी कैट कहाँ गई, और वो रोने लगा, बहुत ज्यादा रोने लगा, मेरी कैट मेरी कैट ऐसे कहते हुए। फायरमैन फिर से अंदर जाने के लिए अलाउ नहीं किया। अब क्या जाएगा, सब कुछ जल ही गया है, पांच घंटे हो गए। The fireman did not allow him to go inside the house. They went to the author's grandparents for the night. अब रात को क्या करें, संडे आफ्टरनून को ये काम हुआ, पांच घंटे लगे पूरी आग को बुझाने में, कैट गायब हो गया, कुछ बचा नहीं हाथ में, उसके मदर के कुछ डॉक्यूमेंट्स और पापा के लेटर्स और बस इतना ही कुछ था, और कुछ नहीं, कुछ भी नहीं। अब रात गुजारने के लिए ऑब्वियसली ऑथर्स के ग्रैंड पेरेंट्स ने सपोर्ट किया और उन्हें अपने घर ले गए। अब ऑथर अपने ग्रैंड पेरेंट्स के यहाँ रात को रुका। अब अगले दिन क्या करे, ऑथर बड़ा ही दुखी हो गया। क्यों दुखी हो गया? क्योंकि जब वो स्कूल गया ना, उन्हीं कपड़ों में, वही शूज पहन के, वही जूते, बिना होमवर्क के, बिना बैग के, तो उसे बहुत बुरा लगा। देखो ऑथर गेट्स सैड, और इतना सैड फील करता है कि उसको मरने का मन करता है। मैं बताती हूँ कैसे। The next day the author went to school. He was in his old dress with no shoes.
जब वो स्कूल गया तो पुरानी ड्रेस, जूते भी नहीं थे, किताबें नहीं, होमवर्क नहीं, उसका बैग भी गायब था। इस वजह से वो बड़ा ही सैड था, बैग भी उसका गायब था। He felt if he would be an outcast all his life. उसे लगा सब लोग मुझे ऐसे नीची नज़रों से देखेंगे, अलग से रखेंगे, बात नहीं करेंगे, बड़ा दुखी हो गया वो। He did not want to grow up. उसे अच्छा ही नहीं लग रहा था कुछ, उसे बड़ा ही नहीं होना था, जिंदगी में कुछ करना ही नहीं था, वो मर जाना चाहता था। He wanted to die, but फिर भी वो किसी तरह ही वॉक टू स्कूल। उसका मन नहीं कर रहा था स्कूल जाने का, उसे लगा सब इसका मजाक उड़ाएंगे, ठीक है, बड़ा ही सैड सैड फील हो रहा था। अब स्कूल से वापस घर जाने लगे। House he visited on the way to school. देखो अब ना अगले दिन स्कूल जाने के लिए इसको हिम्मत चाहिए थी, बड़ा सैड होके स्कूल जा रहा था और रास्ते में इसने अपने स्कूल को देखा, सॉरी स्कूल जाते वक्त अपने घर को देखा। वंस अगेन स्कूल जाते वक्त on the way to the school he saw his house. House visited on way to school. तो author walk through his house to school. तो अपने घर से स्कूल की तरफ ये गया। एवरीथिंग हैड बीन डिस्ट्रॉयड. जब उसने देखा ना सब कुछ, सब कुछ खत्म हो चुका था, जल चुका था। Only the photo albums, document जो उसकी मदर लाई थी वो बच गया था, बाकी सब कुछ खराब हो गया था। His heart ached for his cat. उसका दिल दर्द करने लगा, दुखी हो गया अपने कैट के लिए कि भाई मेरी कैट भी मुझसे छिन गई। His mother took him soon from there. अब उधर से उसकी मदर उसको ले गई जल्दी से। They would have to find a place to live. They would have to find a place to live. अब वो घर भी तो उनको देखना पड़ेगा ना कहाँ रहे, उसे कपड़े खरीदने पड़ेंगे नए, स्कूल के लिए सारी चीज़ें खरीदनी पड़ेंगी। तो क्योंकि सब कुछ जल गया है तो मदर उसे ले जाती है। अब author keeps thinking of the cat. बार बार उसको अपने कैट का ख्याल आता है, उसके साथ जो टाइम वो स्पेंड करता है वो याद आता है, अपना घर, बहुत चीज़ें उसे याद आती रहती है। ठीक है, जितना भी गंद मचा था, जो भी जला था, सब कुछ कचरे में डंप कर दिया गया, सब कुछ क्लियर कर दिया गया। ऑथर वहाँ जाता था, सोचता था कैट के बारे में बार बार, वहाँ अपने घर जाके मेरी कैट, मेरी कैट ऐसे। He kept thinking how the cat would climb him and fall asleep into his pocket. कैसे उसकी पॉकेट में सो जाती थी, कैसे उसके साथ खेलती थी। गुड ओल्ड टाइम्स उन्होंने जो गुड ओल्ड टाइम्स जो ऑथर ने कैट के साथ स्पेंड किए थे वो उसको याद आ रहे थे। फिर अब होगा क्या, हुआ ये, अब ना ये बात सबको पता चल गई ऑथर के साथ क्या हुआ, ठीक है। और तब soon all came to know about the author's plight. Author को कितना बुरा लग रहा है, उसकी दुर्गति हो गई है, वो दुखी है, ये सबको पता चल गया। तो अब क्या हुआ, लोग ना आने लगे उसकी मदद करने के लिए। People collected around him to take him to gymnasium. सब लोग बोले चल तू हमारे साथ चल। सब लोग उसको ले गए जिम्नेजियम में और फिर द ऑथर वाज सरप्राइज और वहां उसने देखा, शॉक हो गया। Soon he knew it, the table inside had a collection of school things. वहां पर स्कूल का सारा सामान था। These were notebooks, clothes, jeans, tops, sweat suits. सब लोग अपनी अपनी तरफ से हेल्प करने के लिए उसको अपनी तरफ से उन्होंने कदम बढ़ाए। ऑथर ग्रू इमोशनल। उसे बड़ा यार मुझे लग रहा था मेरे पास कुछ नहीं, बट देखो ये सब मेरे लिए कुछ लाया, और वो बड़ा इमोशनल फील करने लगा। ही फेल्ट इमोशनल और उसने लंबी सांस ली।
कि इतने लोग मुझसे मिलने आए, उन्होंने समझा कि मुझे कैसा लग रहा है, क्योंकि बेटा आजकल कौन आता है किसी की मदद करने। तो he felt very happy that people came to meet me और मैं अभी अकेला और तन्हा महसूस नहीं करूंगा। There were those who had not visited, पहले जब कोई मिले भी नहीं, ऐसे लोग जो पहले कभी मिले भी नहीं, वो भी इसकी मदद करने आए थे। He made many friends that day. उस दिन उसने बहुत सारे दोस्त बनाए, बहुत सारे दोस्त, क्योंकि इतने सारे लोग इसकी हेल्प करने आए थे। अब धीरे धीरे उसकी ज़िंदगी वापस ट्रैक पे आने लग गई। एक महीने बाद ऑथर अपने घर पे था। Yes, he was back at his house. Renovation चल रहा था, घर ठीक होने लग गया था। Okay, it was being rebuilt. His two friends from school visited him. School से उसके दो दोस्त उससे मिलने आए, उसके साथ टाइम स्पेंड करते थे, ठीक है। और अब ना जो चीज़ बहुत बुरी लग रही थी, उस फायर एक्सीडेंट ने पूरे घर को जला दिया, सब कुछ बदल दिया। और देखा जाए तो उस फायर की वजह से ही तो उसको नए दोस्त मिले, ये दो दोस्त मिले जो उससे मिलने आते हैं उसके घर, नए साथी मिले। ओके, और इतना ही नहीं, इतने वंडरफुल पीपल अब उसके आसपास हैं। His real, he realized that his life is getting the same again. पहले जैसी हो गई और, और अच्छे लोग, अच्छे दोस्त उसे मिल गए। सो, जो होता है अच्छे के लिए होता है, ऐसा कह सकते हैं। अब इतना ही नहीं कि उसे दोस्त मिलने लगे, उसका मन लगने लग गया, उसको घर वापस मिल रहा था, बट अब कैट भी वापस आ गया। जी हाँ, soon a woman came to him, एक औरत आई और she had a cat with her, उसके पास कैट थी। और she asked the author if the cat was, उसने पूछा ये कैट तुम्हारी है? उसने बोला हाँ। और कैट भी बड़ी खुश होकर उसने पाउंस ऑन किया ऑथर के ऊपर, बड़ी खुश होकर मिली उससे। बिकॉज कैट को वो मिली कैसे? जब आग लग गई थी ना, जब आग लग गई थी तो कैट वहां से बच के भाग गई थी, और बच के भाग गई थी तो इस औरत के हाथ लग गई थी। और इस औरत ने कैट के बेल्ट था, उस पर फोन नंबर था, उस फोन नंबर के थ्रू इसका पता किया। देखिए, the author got the cat from her at once. The cat purred happily, cat ने आवाज निकाली अपनी और बड़ी खुश हुई। Author's friends were hugging him, सब लोगों को कैट बड़ी पसंद आई। As for the cat, it had run away from the fire. जब आग लगी थी वो वहां से भाग गई थी और वुमन को मिली। That woman got it. She telephoned as the author's telephone number was written on its collar. उसके कॉलर पे ऑथर का फोन नंबर था, तो वहां से पता करके ढूंढ ढांड के ये आ गई। सो, अभी ऑथर बहुत खुश, फिर से स्वीट फीलिंग्स आने लगी, वही घर मेरा, वही कैट, मेरे नए दोस्त, and you know he was very happy now. So author अपने फ्रेंड्स के साथ बैठे, कैट को अपनी गोद में बिठा के एंजॉय कर रहा है टाइम को। The feeling of loss and sad event had vanished. इतना दुख तकलीफ और थी, मेरा घर जल गया, इतना बुरा इवेंट हो गया मेरे साथ, वो सारी फीलिंग, वो सैडनेस चली गई, गायब हो गई, बल्कि अब उसे अच्छा लगने लगा। He felt gratitude for his life and his new friends. अब उसे लगने लगा जो हुआ अच्छा हुआ, मैं बच गया, मेरी मदर बच गई, कैट मुझे वापस मिल गई, मुझे नए दोस्त मिल गए। तो he felt happy about it. He also felt it for the kindness of a stranger and the purr of his cat. उसे बड़ी खुशी हुई कि वापस उसके पास उसकी कैट आई, एक स्ट्रेंजर ने उसकी मदद की। तो आप समझ रहे हो कितनी सारी चीजें अपने हिसाब से फिर हो गई। सो बेटा कभी भी ना लाइफ में अगर आपको लग रहा है कुछ आपके हिसाब से नहीं हो रहा है, कुछ बुरा हो गया है, मन का हो तो अच्छा, मन का ना हो तो और भी अच्छा, क्योंकि वो जो हो रहा है ना वो ऊपर वाला करवा रहा है। सो बेटा नेवर एवर बिकम सैड और अपनी लाइफ से निराश मत होइए, क्योंकि जैसा आपने सोचा वैसा हुआ नहीं। कई बार हम सोचते हैं कि मुझे ये बनना है वो बनना है और नहीं बन पाते हैं। But life, destiny, God has different plans for you and they might be better than the previous ones. तुमने जो प्लान बनाए उससे बेटर प्लान्स हो सकते हैं ऊपर वाले के, तो क्यों ना उन पर भरोसा किया जाए। क्यों अपने आप को, अपनी लाइफ को ऐसे एकदम से एंड करने की सोचो। अगर आप हिम्मत करोगे तो आपकी लाइफ में अच्छी चीजें जरूर होंगी, जैसे हमारे ऑथर के साथ हुई। सो आई होप आप इस लेसन से ये मैसेज लेंगे, समझ जाएँगे इस बात को, और जेरार्ड से भी ये इंस्पिरेशन लेंगे कि जब भी कोई मुश्किल सिचुएशन आए, सिचुएशन आए तो अपना प्रेजेंस ऑफ माइंड यूज कर कर अपने आप को और अपने लव्ड वंस को बचा लेना। तो चलो, दोनों ही लेसन से बहुत अच्छा मैसेज आपको मिला। I hope now they are absolutely clear in your mind, crystal clear हो चुका है सब कुछ। तो हम मिलेंगे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, take care everybody, bye bye, see you soon.